नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप spice money के थ्रू जो है pan card कैसे बना पाएंगे। तो अगर आपके पास spice money का पोर्टल है और आप उससे जो है किसी का pan card बनाना चाहते हैं तो आप बहुत ही आसानी से जो है pan card बना सकते हैं। कैसे बनाना है चलिए हम आपको पूरा प्रोसेस इस वीडियो में बताते हैं, ठीक। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं हमने spice money का जो पोर्टल है गूगल क्रोम पे जो है लॉगिन कर लिया है। तो आपको क्या करना है, आपको अपने कंप्यूटर में जो है या फिर मोबाइल में गूगल क्रोम में जो है लॉगिन कर लेना है और उसका जो डैशबोर्ड है या इंटरफेस कह सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब यहाँ पे आएंगे, स्क्रॉल करना है, नीचे जाना है, तो यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको pan card का, ठीक। यहाँ पे लिया लिखा है apply for new PAN card, तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से पेज खुल के आएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो यहाँ पे एक छोटा सा आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है पैन कार्ड सर्विस के लिए रजिस्टर करें। जैसे आप पहली बार आप आ रहे हैं तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद में यहाँ पे प्रोसीड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक। जिसके बाद में एक फॉर्म आपके सामने खुल के आएगा और उस फॉर्म को आपको भर के जो है सबमिट कर देना है, आपका जो है रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ठीक। सारी डिटेल लगभग आपकी भरी रहेगी, कुछ ही चीज़ उसमें रहता है जो आपको सेलेक्ट करना रहता है, बस आपको सबमिट करना है, आपकी जो आईडी है एक्टिव हो जाएगी, ठीक। तो यहाँ पे हमारी एक्टिव हो चुकी है तो इसलिए हम डायरेक्ट यहाँ पे आ चुके हैं, या फिर आपकी जैसे आईनी का आईडी एक्टिव हो चुकी है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं, ग्राहक का pan card apply करें इस ऑप्शन पे, ठीक। उसके बाद में नीचे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे अभी मैंने जो लॉगिन किया था इसलिए लॉग आउट करके मांग रहा है, तो मैं इसे लॉग लॉग आउट कर देता हूँ। दोबारा से यहाँ पे हम प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आईडी जो है यहाँ पे खुल जाएगी, ठीक। तो यहाँ पे जो यानी कि यूटीआई के थ्रू जो है, जो यानी कि spice money में जो सुविधा दी गई है यूटीआई के थ्रू दी गई है। कुछ जगहों पे आपको एनएसडीएल के थ्रू बनाना होता है, लेकिन यूटीआई के भी थ्रू जो है आप बनाना चाहते हैं तो काफ़ी आसानी से जो है बना सकते हैं, ठीक। तो चलिए हम आपको पूरा प्रोसेस बताएंगे। इस वीडियो में सिर्फ हम हम आपको जो है फॉर्म अप्लाई करने का प्रोसेस बताएंगे, उसके बाद में फिजिकल मोड से, ठीक। उसके बाद में जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाला प्रोसेस होता है वो नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं डॉक्यूमेंट अपलोड भी करना होता है, तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने का प्रोसेस हम नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे, जिससे वीडियो क्या होगी थोड़ा छोटी रहेगी और नहीं तो काफ़ी ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, ठीक। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर फर्स्ट टाइम आ रहे हैं pan card apply करने के लिए तो अप्लाई फॉर न्यू यानी कि अप्लाई न्यू पैन पे जाएंगे और application for new PAN forty nine ए के ऊपर आपको क्लिक कर देना, ठीक। जिसके बाद में कुछ इस प्रकार से पेज आपके सामने खुल के आएगा। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, आपको ओके करना है। और यहाँ पे देख सकते हैं फिजिकल मोड पे ही ऑटोमेटिक सेलेक्टेड है, आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना। और यहाँ पे स्टेटस ऑफ एप्लीकेंट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेना है, ठीक। उसके बाद में यहाँ पे लिखा है whether you are from defence N R I category, तो आपको अगर आप हैं डिफेंस से तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, अन्यथा आपको यहाँ पे नो ही करना है, ठीक। उसके बाद में यहाँ पे pan card मोड लिखा है, क्या आपको प्लास्टिक और जो है ई pan card जो ईमेल पे आता है दोनों चाहिए, अगर चाहिए तो बोथ पे क्लिक करेंगे। केवल आपको ई pan card चाहिए जो ईमेल पे आता है तो आपको डायरेक्ट इस पे क्लिक करना है। लेकिन मैक्सिमम जो सभी क्लिक करते हैं फर्स्ट वाले पे क्लिक करते हैं, जिससे डाक द्वारा उनका प्लास्टिक भी pan card आ जाता है और जो ईमेल पे pan card जो तीन चार दिन में आ जाता है वो भी आ जाता है, तो कहीं पर भी उसे यूज कर सकते हैं, ठीक।
सबमिट के ऊपर क्लिक करना है, ठीक। तो यहाँ पे हम सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं, जिसके बाद में एप्लीकेशन फॉर्म कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे आपको समझना होगा कि डिटेल को कैसे फिल करना है। आपका जो pan card है यहाँ पे देख सकते हैं छः स्टेप में कंप्लीट होगा। पहला पर्सनल डिटेल, उसके बाद में डॉक्यूमेंट एंड पेमेंट का ऑप्शन है, उसके बाद में कॉन्टैक्ट्स एंड पेरेंट्स का ऑप्शन है, एड्रेस है, उसके बाद जो भी अदर डिटेल है डॉक्यूमेंट अपलोड करना, ठीक। तो हम जल्दी से यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो को खींच के बताते हैं जिससे कि टाइम ना वेस्ट हो, ठीक। तो यहाँ पे सबसे पहले पर्सनल डिटेल में जाएंगे, आपको यहाँ पे सबसे पहले जो है टाइटल सेलेक्ट करना है, ठीक। जैसे आप किसी अनमैरिड लड़की के बना रहे हैं तो उस केस में आप यहाँ पे कुमारी सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक। और जैसे किसी मैरिड यानी फीमेल का बना रहे हैं जिसकी शादी हो चुकी है तो उसका एसएमटी सेलेक्ट करेंगे। और किसी लड़के का बना रहे हैं या फिर चाहे वो विवाहित कैंडिडेट हो, पुरुष हो, तो उस केस में आपको सीरीज सेलेक्ट करना है, ठीक। तो यहाँ पे हम एसएमटी सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद में यहाँ पे जो है आपको फर्स्ट नेम में उसका फर्स्ट नाम डाल देना है, अगर मिडिल नेम है तो मिडिल नेम भी डाल देना है, अगर लास्ट नेम है तो लास्ट नेम भी डाल देना है, ठीक। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए उसका नाम है राम कुमार, ठीक। तो यहाँ पे आप सबसे पहले आप डालेंगे राम, ठीक। फिर आपको कुमार यहाँ मिडिल में कुमार नहीं लिखना लास्ट वाले में, क्योंकि लास्ट वाला जो लास्ट नेम है वो भरना कंपलसरी है, तो यहाँ पे कुमार लिखेंगे। तो इस प्रकार से आप जो है लिखेंगे तो राम कुमार जो है आपके जो pan card आएगा उसमें छप के आएगा, ठीक। मान लीजिए उनका नाम है राम कुमार यादव, ठीक। तो उस केस में आपको क्या करना है, कुमार को यहाँ पे डाल देना है, ठीक। यहाँ पे डालेंगे कुमार डालेंगे और यहाँ पे आप टाइप करेंगे यादव, ठीक, इस प्रकार से। तो इसमें क्या हो गया कि उनका फर्स्ट नाम भी है, मिडिल नेम भी है और लास्ट नेम भी है। तो यहाँ पे देखिए अगर जैसे मिडिल नेम नहीं है तो उस केस में उसे आप क्या करेंगे, लास्ट नेम में डालेंगे, क्योंकि लास्ट नेम भरना कंपलसरी है। और किसी किसी का मान लीजिए उसका केवल नाम ही राम है, राम कुमार नहीं है ना राम यादव, कुछ भी नहीं है, केवल राम नाम है, तो उस केस में आपको क्या करना होगा, फर्स्ट नेम में आपको कुछ नहीं भरना, यहाँ पर भी कुछ नहीं भरना, यहाँ पर भी कुछ नहीं भरना, लास्ट नेम में आपको राम लिख देना है, ठीक, यहीं पे भरना है, अन्यथा आपका फॉर्म सबमिट नहीं होगा। कोई दिक्कत नहीं है, आपका pan card बिल्कुल सही छप के आएगा, कोई समस्या नहीं होगी। अगर आप इस राम को यहाँ पे लास्ट नेम में नहीं भरते हो, यहाँ पे भरते हो, यहाँ पे भरते हो, तब आपका फॉर्म आगे नहीं बढ़ेगा, ठीक। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले जो भी कैंडिडेट है उसका नाम यहाँ यहाँ पे मैंने उनका नाम टाइप कर दिया और नाम टाइप करने के बाद में और आप जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी कार्ड में नाम आना है यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे have you been known by any other name, तो यहाँ पे आपको जो है नो कर देना है। और जेंडर में यहाँ पे नाम के अकॉर्डिंग अधिकतर जो है जब आप टाइटल और नाम सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे ले लेता है और डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक। तो यहाँ पे मैं डेट ऑफ बर्थ डाल दे रहा हूँ, डेट ऑफ बर्थ डालिए। उसके बाद में नीचे एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, ठीक। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर आप अपने pan card को किसी अपने ऑफिस के एड्रेस पे मंगाना चाहते हैं तो आपको ऑफिस सेलेक्ट करना है, ठीक। अगर आप अपने pan card को जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस है, जो आपका रेसिडेंस एड्रेस है, आप उस पर मंगाना चाहते हैं तो आप रेसिडेंस सेलेक्ट करेंगे। तो आपको अगर आधार कार्ड वाले एड्रेस पे ही मंगवा लेना है, सबसे आसान है, तो हम यहाँ इस, इसके ऊपर क्लिक करते हैं।
उसके बाद में रेसिडेंट स्टेट पे क्लिक करेंगे, आपका जो भी स्टेट है आपको अपने स्टेट यानी कि अपने राज्य का नाम सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे मेरा उत्तर प्रदेश है तो मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक। अब यहाँ पे ऑफिस स्टेट में आपको कुछ नहीं सेलेक्ट करना है क्योंकि आपने ऑफिस तो सेलेक्ट ही नहीं किया है ऊपर, ठीक। उसके बाद में रिप्रेजेंटेटिव स्टेट में इसमें भी आपको कुछ भी नहीं करना, ठीक। अगर कोई किसी माइनर कैंडिडेट का बना रहे हैं तो उस केस में यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है, जैसे जिसका 18 वर्ष से कम रहता है, ठीक, 18 वर्ष प्लस रहता है तो उस केस में यहाँ पे कुछ भी मत करिए, ठीक। उसके बाद नीचे जाइए, यहाँ पे सिंपल सा उसका आधार नंबर, जिसका आप pan card बना रहे हैं उसका आधार नंबर यहाँ पे जो है डाल दीजिए, ठीक। तो मैं आधार नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ। डालने के बाद में यहाँ पे इनरोलमेंट आईडी के ऊपर क्लिक करेंगे, एक बॉक्स ये खुल के आएगा और यहाँ पे मांग रहा है री इंटर आधार नंबर, तो दोबारा से उसी आधार नंबर को आपको यहाँ पे टाइप कर देना है, ठीक। तो मैं यहाँ पे दोबारा से टाइप कर दे रहा हूँ। ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे नेम एज पर आधार, जो उनके आधार कार्ड में नाम है उस आधार कार्ड का जो नाम है यहाँ पे आप जो है टाइप कर देंगे, ठीक। तो नाम तो वही होगा जो आपने यहाँ पे लगभग डाला है, क्योंकि आधार कार्ड के हिसाब से सब pan card भी बनाते हैं। तो यहाँ पे जो है उस नाम को टाइप किया और ने, नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक। अब यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्म जो है दूसरे स्टेप पे पहुंच चुका है। यहाँ पे बहुत ईजी है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं which of these document are you submitting as a identity proof. तो आइडेंटिटी प्रूफ के लिए यानी कि पहचान प्रूफ के लिए आप क्या लगाना चाहते हैं, तो आप अपने हिसाब से काफ़ी काफ़ी डॉक्यूमेंट है, किसी को सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन सबसे ईजी मैं तरीका आपको बता रहा हूँ, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पे तीनों में एड्रेस प्रूफ, आइडेंटिटी प्रूफ तीनों में जो है और बर्थ प्रूफ, तीनों में आप आधार कार्ड सेलेक्ट कर लीजिए। बस केवल आधार कार्ड से अपना जो है pan card आसानी से बना सकते हैं, ठीक। बाकी कोई दूसरा भी डॉक्यूमेंट आप चूज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक। अब हम एक पेमेंट के ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक। उसके बाद में देख सकते हैं पेमेंट वाले पेज पे हमें ये लेके चला जाएगा और हमारे जो वॉलेट है यानी कि जो मेरा spice money का वॉलेट है, पेमेंट अपने आप ही कट जाएगा आपका, ठीक। अगर आप यहाँ से मान लीजिए छोड़ देते हैं, आप पूरे यानी फॉर्म को कंप्लीट नहीं करते हैं, तो आपका जो पेमेंट है लगभग तीन चार दिनों के अंदर में वापस हो जाता है। लेकिन आप फॉर्म को अगर पूरा भर के सबमिट कर देते हैं तो उस केस में आपका पेमेंट वापस नहीं होगा, ठीक। अब यहाँ पे टेलीफोन आईएसडी कोड में यहाँ पे आपको अगर इंडिया नहीं सेलेक्ट है तो इंडिया सेलेक्ट कर लीजिएगा और यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं भरना। यहाँ पे टेलीफोन, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है टेलीफोन या फिर मोबाइल नंबर में आप क्या करेंगे, मोबाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, इनका जो भी मोबाइल नंबर है यहाँ पे डाल देंगे। तो मैंने मोबाइल नंबर इनका नोट करके रखा है, मैं यहाँ पे जो है मोबाइल नंबर डाल दे रहा हूँ, ठीक। मोबाइल नंबर मैंने डाल दिया यहाँ पे और डालने के बाद में नीचे ईमेल आईडी अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं, नहीं है तो आप ईमेल आईडी खाली छोड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं, भले ही स्टार लगा है कोई दिक्कत नहीं, ईमेल आईडी अगर नहीं भी डालेंगे तब भी चल जाएगा, ठीक। उसके बाद नीचे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, pan card में अधिकतर करके जो है पिता का ही नाम पड़ता है, ठीक। अगर पिता का नाम नहीं रहता तो उस केस में माता का भी नाम पड़ जाता है, लेकिन मैक्सिमम जो है पिता का नाम पड़ता है। तो यहाँ पे सिंपल सा आना है आपको, यहाँ पे नो करना है और आपको आपको जो है अपने पिता का नाम यहाँ पे डाल देना है, ठीक।
समझ रहे हैं नहीं, यहाँ पे पिता का नाम, और जिस प्रकार से मैंने वहाँ पे आपको फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और मिडिल नेम में बताया था, उसी प्रकार से आपको नाम डालना है, ठीक। तो यहाँ पे अगर सिंगल नाम है केवल तो आपको लास्ट नेम में डाल देना है। अगर दो अक्षर में नाम है जैसे कुमार या फिर कुछ टाइटल लगा है तो आपको फर्स्ट वाला लास्ट वाला सेलेक्ट करना है। अगर तीन में है तो आपको जो है फर्स्ट मिडिल लास्ट तीनों मिला के डालना है, ठीक। तो यहाँ पे इनका सिंगल नाम ही है तो मैं यहाँ पे जो है डाल देता हूँ। एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा कि जो भी स्पेलिंग वगैरह हो अच्छे से डालिएगा, ठीक। तो मैं यहाँ पे जो है डाल दे रहा हूँ। डालने के बाद में नीचे जाना है। अब यहाँ पे अगर फादर्स नेम नहीं सेलेक्टेड है तो यहाँ सेलेक्ट कर लीजिएगा, सिंपल सा नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। जिसके बाद में फॉर्म जो है आपका नेक्स्ट स्टेप पे पहुंच जाएगा और यहाँ पे अब आपको एड्रेस की डिटेल डालना होगा, ठीक। तो एड्रेस का डिटेल में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे जो आपका आधार कार्ड में एड्रेस है सिंपल से वही एड्रेस डाल दीजिए, ठीक। अगर कहने का मतलब यहाँ पे देख सकते हैं जैसे लिखा है फ्लैट डूर ब्लॉक नंबर, तो यहाँ पे अगर आपका फ्लैट डूर, डूर ब्लॉक नंबर है तो डाल दीजिए, अन्यथा कंफ्यूज नहीं होना है, आपको अपने गांव का ही नाम यहाँ पे टाइप कर देना है, कुछ भरना जरूर है, ठीक। उसके बाद में यहाँ पे नेम ऑफ the premises या फिर बिल्डिंग का नाम या फिर विलेज का नाम, तो यहाँ पर भी हम विलेज का ही नाम डाल देते हैं, ठीक। उसके बाद में यहाँ पे दिया है पोस्ट ऑफिस का नाम, तो यहाँ पे आपको अपने पोस्ट ऑफिस का नाम डाल देना है, ठीक। तो मैंने उसे भी डाल दिया। और उसके बाद में यहाँ पे दिया है एरिया, लोकेलिटी, तालुका, सब डिवीजन, तो आप अपने क्षेत्र का कोई भी नाम डाल सकते हैं जो फेमस हो, या फिर अपने तहसील का नाम डाल दीजिए। सब डिवीजन दिया गया है तो तहसील का नाम भी डाल सकते हैं, ठीक। जितना मैं बता रहा हूँ सेम वैसे ही भरना है, आपका pan card हंड्रेड परसेंट बन जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट में आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट कर लेना है जो भी है, ठीक। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपना पिन कोड जो है डाल देना है, जो आपके आधार कार्ड में पिन कोड है, क्योंकि उसी पते पे जो है आपका pan card आएगा, तो आधार वाला पिन कोड डाल दीजिए। एक बार डिटेल को वेरीफाई करिए और उसके बाद नीचे जाएंगे तो यहाँ पे ऑफिस एड्रेस में अब आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं भरना, ठीक, क्योंकि आपने ऑफिस एड्रेस वहाँ सेलेक्ट ही नहीं किया है। नीचे जाएंगे सोर्स ऑफ इनकम में यहाँ पे आपको नो इनकम सेलेक्ट करना है, ओके के ऊपर क्लिक करना है, नेक्स्ट वाले स्टेप पे क्लिक कर देना है। देख सकते हैं बहुत ही जल्दी आपका जो फॉर्म है अदर डिटेल्स पे आ गया है, यानी कि लास्ट, यानी कि लास्ट से जो पहला स्टेप है इस वाले स्टेप पे पहुंच चुका है। अब यहाँ पे आपका एओ कोड वगैरह अपने आप ही आ जाएगा, यहाँ पे आपको कुछ भी छेड़ना नहीं है। नीचे जाएंगे तो यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव एड्रेस में इसमें भी आपको कुछ नहीं भरना है और यहाँ पे आपको जाना है you do ये करके जो दिया है, यहाँ पे आपको हिमसेल्फ और हर सेल्फ सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा। एक बार नाम को मैं वेरीफाई कर लेता हूँ जिससे कि स्पेलिंग में मैं यानी कि दिक्कत ना हो। और यहाँ पे वेरिफिकेशन प्लेस में चाहे आप अपने ग्राम का नाम डाल दीजिए जिसका pan card बना रहे हैं, या फिर जहाँ पे आप बना रहे हैं किसी अगर सीएससी सेंटर या फिर जन सुविधा का नाम यानी कि जहाँ पे है वहाँ का लोकेशन आप डाल सकते हैं, वहाँ का एड्रेस डाल सकते हैं, ठीक। तो मैं जो है यहाँ पे नाम डाल दिया। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका फॉर्म एकदम बिल्कुल फाइनल स्टेप पे पहुंच चुका है। अब यहाँ पे आपने जो भी डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया है वो ऑलरेडी सेलेक्टेड है। नीचे जाना है, सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक। जैसे आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो एक रिसिप्ट आपके सामने आएगी। यहाँ पे देख सकते हैं पैन एप्लीकेशन एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक, एक रिसिप्ट आपके सामने आ चुकी है।
अब मान लीजिए आप अपने कस्टमर को कोई सबूत के तौर पे देना चाहते हैं, कोई यानी कि रिसिप्ट, तो आप क्या करेंगे, इसका प्रिंट लेंगे, कंट्रोल पी दबाएंगे, आप अपने कंप्यूटर यानी कि अपने प्रिंटर से आपको प्रिंट करके अपने कस्टमर को दे देना है। ये हो गया उनके सबूत के लिए, ठीक। इसमें सारा डिटेल है, यहाँ पे इनका जो भी एप्लीकेशन नंबर वगैरह, जो कूपन नंबर वगैरह सारा कुछ है, ठीक। तो ये आप अपने कस्टमर को दे सकते हैं। अभी यहाँ से आपको कट नहीं करना है, एक पीडीएफ आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पे डाउनलोड पीडीएफ के ऊपर क्लिक करेंगे, जिसके बाद में एक पीडीएफ आपके सामने कुछ इस प्रकार से डाउनलोड होके आएगा, जो कि भरा भरा है, जो आपने अभी फॉर्म भरा है यही सारा जो है आपके इस फॉर्म में भर उठा है, आपको इसमें भरना कुछ भी नहीं है, ठीक। तो ये जो पीडीएफ है दो पेज में है, तो इसको क्या करना है कि आपको एक ए फोर साइज के पेपर में दोनों साइड में प्रिंट कर लेना है। पहले साइड में इतना रहेगा जो ऊपर वाला है, उसके बाद नीचे वाला दूसरे साइड में प्रिंट कर लीजिएगा, ठीक। प्रिंट करने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे एक फ़ोटो यहाँ पे चिपकाना है कैंडिडेट का, एक फ़ोटो यहाँ पे चिपकाना है। अगर वो अंगूठा लगाता है तो उस केस में आपको अंगूठा लगवाना है, अगर वो सिग्नेचर करता है तो सिग्नेचर करवाना है। अब कहाँ कहाँ पे अंगूठा और सिग्नेचर करवाना मैं आपको बता देता हूँ। अंगूठा आपको जो है या सिग्नेचर जो भी करवाना है यहाँ पे आप लगाएंगे क्रॉस, समझ रहे हैं नहीं, आधा फोटो पे आधा नीचे, ठीक, यहाँ पे। उसके बाद में या इस वाले बॉक्स में सिग्नेचर या फिर थंब लगवाएंगे, उसके बाद में नीचे यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे लगवाएंगे, ठीक। इतना काम करने के बाद में इसके साथ में आपको उनके आधार कार्ड की फोटोकॉपी भी ऐड करना है, जिसके बाद में स्कैन करके तीनों का एक पीडीएफ बना लेना है। उसके बाद में फोटो लगेगा और सिग्नेचर भी आपको क्रॉप करके रख लेना है। इतना जो डॉक्यूमेंट जो है आपको अपलोड करना होगा। तो अभी तो मैंने इस वीडियो में आपको बताया कि आपको पैन फॉर्म को कैसे यानी कि अप्लाई करना होता है। अब यहाँ से मैं इसे क्लोज कर देता हूँ, क्योंकि मैंने पीडीएफ को तो डाउनलोड कर लिया है, तो मैं इसे करता हूँ क्लोज, ठीक, क्लोज कर दिया। अब आपको क्या करना है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, ठीक। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आपको क्या करना है, अभी मैं इसके बाद जो वीडियो बनाऊंगा उसमें डॉक्यूमेंट अपलोड करने का पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड किया जाता है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आपको यहीं पे आना होता है, तो यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलता है, ठीक। तो जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपने अभी अप्लाई किया उसका एप्लीकेशन नंबर और उनका नाम और उनका जो है यहाँ पे पिता का नाम देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सिंपल सा अपलोड के ऊपर क्लिक करना है और जो मैंने आपको बताया कि जो अभी जो फॉर्म मैंने आपको दिखाया दोनों पेज का और उसके साथ में आधार, तीनों को अटैच करके एक पीडीएफ बनाना है और चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके उसे ऐड कर लेना है और उनका फोटो चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके उनका फोटो अपलोड कर लेना है और सिग्नेचर जो है इनका अपलोड कर देना है। अपलोड के ऊपर क्लिक कर देना, बस इतना ही करना है। आपका जो फॉर्म है फाइनली सबमिट हो जाएगा। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि document uploaded for application number दिया रहेगा, ठीक। तो अपलोड हो जाएगा, जिसके बाद में आपका जो एप्लीकेशन है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास में जो है वेरीफाई होने के लिए चला जाएगा और जैसे ही आपका फॉर्म जो है अप्रूव होता है और आपका जो है pan card बन जाएगा। और pan card बनने के बाद में वो प्रिंट होगा, प्रिंट होने के बाद में लगभग पंद्रह दिनों या बीस दिनों के अंदर में ही जो है आपके घर पे जो है वो भेज दिया जाएगा, ठीक, डाक द्वारा भेज दिया जाएगा। और जो यानी कि ई pan card होता है, अगर आप ईमेल आईडी डालते हैं, अगर आपको ज़रूरत है तो ईमेल आईडी ज़रूर डालिए।
ई pan card लगभग जो है तीन से चार दिन या फिर पाँच दिनों के अंदर में ही आपके ईमेल आईडी पे भेज दिया जाता है, जिसे आप प्रिंट करवा के कहीं पे भी यूज कर सकते हैं, खाता खुलवा सकते हैं, भी कुछ भी करवा सकते हैं, ठीक। तो अभी हम क्या करते हैं, यहाँ से कट करते हैं, ठीक। अभी हम यहीं पे हम क्लोज करते हैं। अब हम डॉक्यूमेंट को तैयार करेंगे, करने के बाद में डॉक्यूमेंट अपलोड करने का हम पूरा प्रोसेस आपको दिखा देंगे कैसे अपलोड करना होता है। तो इस प्रकार से आप जो है घर बैठे किसी का भी जो है spice money का अगर आपके पास पोर्टल है तो जो है pan card apply कर सकते हैं।